अर्ध मत्सेंद्रा आशन दोनों पेर सीधे फैला कर बैठ जाएं दाहिने पेर को घुटने से बेंड कर बाएं पेर की जंगा से नीचे की ओर स्थापित करें बाएं पेर को घुटने से बेंड कर दाहिने पेर के घुटने के साथ एडी लगाएं दाहिने हाथ को ऊपर की ओर उठाएं धीरे से कौनी को घुटने के पास स्थापित कर पेर के पंजे को पकड़ें बाएं और से पीछे की तरफ देखने का प्रियास करें पंद्रे सेकिंड तक स्थिती बनाए रखें धीरे धीरे स्वांस भरते हुए वापस आएं आसन समाप्त करते हुए धीरे धीरे पेर फैलाएं दूसरा भाग अर्ध मत्सेंद्रासन बाया पेर घुटने से बेंट कर दाहने पेर की ओर बाहर की ओर स्थापित करें दाहने हाथ को उठाएं और बाये पेर की ओर हाथ से पेर के टकने को पकड़ने का प्रियास करें दाहिनी ओर से धीरे धीरे पीछे की तरफ देखें लगभग 15 सेकिंड तक स्थिती बनाए रखें धीरे धीरे स्वास भरते हुए पैर सीधे फैलाएं आशन संपन विश्राम दोनों पैर सीधे फैला कर बैठ जाएं दाहिने पैर को गुटने से बेंड कर बाएं पैर की जंगा से नीचे की और स्थापित करें बाएं पैर को गुटने से बेंड कर दाहिने पैर के गुटने के साथ एडी लगाएं दाहिने हाथ को ऊपर की और उठाएं धीरे से कोहनी को घुटने के पास स्थापित कर पैर के पंजे को पकड़ें। बाएं और से पीछे की तरफ देखने का प्रियास करें। 15 सेकिंड तक स्थिती बनाए रखें। धीरे धीरे स्वांस भरते हुए वापस आएं। आसन समाप्त करते हुए धीरे धीरे पैर फैलाएं। दूसरा भाग बाया पैर अपने से बेंड कर दहने पैर की और बाहर की और स्थापित करें। दहने हाथ को उठाएं और बाये पैर की और हाथ से पैर के टकने को पकड़ने का प्रियास करें। दाहिनी ओर से धीरे धीरे पीछे की तरफ देखें, लगभग पंद्रे सेकिंड तक स्थिती बनाए रखें। धीरे धीरे स्वास भरते हुए पैर सीधे फैलाएं आसन संपन विस्राम। झाल आसन संपन विस्राम। खर्फ भरते हुए पीरे खरी अगर की तरफ रचे की तर रखें। झाल विस्राम। झाल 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 झाल